फर्स्ट कुशन है more person than more person than one has been involved in this coil ठीक है कहने का मतलब more person यहां पर चुट गया यहां पर था ठीक है more persons more persons than one has होगा यहां पर ठीक है तो कहने का मतलब subject के बाद आप हमेशा एक वर चेक किजी कि भर्ब उसके साथ क्या है ठीक तो error में क्या-क्या गलती देखने को बनता है सबसे पहले बात कि रहें तो हम सबसे पहले भर्ब का error रूनते हैं वर्ब क्या है सही है यह अगला थैज ठीक पहला चीज भर्ब दूसा चीज आज आर्टिकल उना आर्टिकल ये कुछ वह से जहां पर आपको एरर मुनती है जैसे कि वर्व को भी एर च्षिकर देखने को बनेगी है आरटिकल बेस्ट होग आपका फिक पोझिशिशंट का लसा ले नहीड संग्सिठ यहां पर मैंने सबसे पहले यहां पर चेक किया कि उसका भर्व क्या होगा भर्व भी हमेशा प्लोरल में होगा तो एक तो चेक करने से यह चीज़ पता चल गया और यहां पर हाज नहीं होगा बलकि हाव होगा ठीक कहने का मतब बी पार्ट में यहां पर एरर था तो हम क्या करेंगे संटेंस में अगर आपको संटेंस मिला उसम करना होगा सबसे पहले वर्ब दूस्ता आर्टिकल तिस्ता प्रिपोजिशन ठीक उसके बाद बाकि सब चीज भी आपको फोकस करना है जैसे कि आपको नाउन प्रिणाउन ठीक है और हाँ प्रोनाउन की कि लोडल होगा सब्जेक्ट सिंग्ड़र यह तो सब भर भी आपका सिंग्ड़र होगा इससे आपको देखना परेगा चलिए तो यहां पर हो गया नेस्ट अब आते कोशन तो एक तो यहां पर चीज मैंने आपको बता दिया कि मोड परसं सा यहां पर चूटा हुआ था ठीक है यहां पर चूट गिया था टाइप करते हो तो इसका एक स्ट्रक्चर है जिसको आप नोट कर लिजेगा फर्स्ट कोशन का इसको कैसा प्लस प्लूरल वर्व ठीक मोड प्लस प्लूरल नाउंड प्लस दैन वर्व रहे तो क्या होगा प्लूरल वर्व होगा ठीक यहां पर प्लूरल वर्व होगा ठीक तो हैव होगा तो स्ट्रक्चर आप इससे नोट कर लिजेगा कहीं पर या स्क्रिंस्वाट लेकर रख complete ठीक है first question first rule complete second question में आते हैं I made the two girls whom I believe are twin sister अब यहां पे किस पार्ट में error है तो यहां पे जब भी connectivity की बात आती है जहां पे conjunction होता है जहां पे relative non होता है वहां पे आपको एक नजर डालना होगा एक नजर डालना होगा कि यही यही वह कि पॉइंट हो सकता है यहां पे error हो सकता है यहां पर suburbs एक यहां पर ऑब्जेक्ट आते की देखिए गा यहां पर 328 रहा है यहां पर विलिप क्या है वर्व है तो वर्व के लिए सब्जेक्ट है ठीक तो कहने का मतलब यहां पर कुल मिला कर आल टूइन सिश्टर आल टूइन सिश्टर का सब्जेक्ट कहां है यहां पर सब्जेक्ट नहीं पता है जब ऐसे कंडिशन में सभी का सभी वर्व का जो कर दीजेगा जो भी मैं आपको बताने वाला हूं I made the two girls whom नहीं कबल कि who I believe our twin sisters ध्यान रखेगा अब आए इसका मैं आपको कुछ रूल बता देता हूं तो तेकि मैंने आपको क्या बता है कि हमेशा आपको दो तीन चीज़ ध्यान रखना होते तो यहां पर आपको मैंने बताए कि स्कतर हो यहां पर कि अगर हू रहे तो ठीक हू रहे तब क्या होगा हू वाले कंडिशन में हू के साथ क्या होगा ध्यां रखेगा हू रहे तो उसके साथ वर्व होगा लेकिन हूम रहे तो हूम रहे तो क्या होगा वह यहां पर ध्यां रखेगा हूम रहे तो सब्जेक्ट और फिर व भर्व होगा चले यहाँ पर आपको एकना बात तो समझ में आ गया होगा ठीक तो अब आगे बहेंगे सवाल पे नेस्ट कोशन है है ही इंटर इंटु इस नियू हाउस लास संडे अब देखें ही इंटर इंटु इंटर भी इंटर मिंस परवेश करने इंटु का मतलब इसी में होताय पंदर के सेंस में होताय fazer यहां पर एक साथ इंटर इंटू नहीं होगा यहां पर इंतू में कला डाना होता प्लॉस हो यहां पर्वेर फिंटेकरyu पर्व wanna think यहां तक आपको यहां पर v part में रहे तो पहलाraz मस्य पर wipes पोट में यहां पे हाव ओता है के बदला शिकंट वाले पांट में भी आपका भी पांट में ओता यहां पे हूं होता smiling होता और थार्ड पांट में अपा जो है एरट क्या है ही इंठ्फिट्हिस एश Aujourd संडे रर चली है को आगे बढ़ेंगे सवाल पे next question है कि Even many people carry an infection without showing it's symptoms चली many people many people many people carry an infection क्यले कमतों many people carry an infection without showing its symptoms तो यहाँ पे इवन क्या कर, अभी even का कोई मतलब नहीं बनता है यहाँ पे काट देजहे Even का कोई मतलब नहीं बनता है, many people carry an infection without showing its symptoms सब्स्वीर कि चलि यह तक हो गया किस जो फोर्थ वाले कोशन में कोई खास इसमें कोई रूल सो नहीं थे कोई यहां पर यह तीनों जो पॉशन थे आपको रूल बेस थे ठीक है फर्स्ट में आपने सीखा रूल सेकनल में भी सीखा थर्ड में रूल सबाल पर ओलेख्स जो सफ़ाल यहां पर हं वो क्या है देखिए यह स्बính नेकंस कोश्चन कोश्चन जो है यह इ'M आपका रू WILL पढर यह और कोश्चन कोश्चन टैक का रूल है कोश्चन टैक को मूर यहां पर बेसल है तो धियाण tief adh संटेंस अगर संटेंस ठीक पॉजेटिव में रहे अगर संटेंस पॉजेटिव में रहे तो कोस्टन टैक जो बनता है क्या निगेटिव में अगर संटेंस निगेटिव में हो तो कोस्टन टैक क्या बनता है पॉजेटिव में यह चीज़ ध्यां रखिया कोस्टन टैक के यह है sentence जो होता है positive में हो तो question negative में अगर sentence negative में तो question positive में देख यहां पर they will be coming to attend the farewell party isn't it तो यह वाला part आपका error है ठीक c वाले part में error है यहां पर isnt नहीं को बलकी क्या होगा won't won't they होगा ठीक won't they होगा जा रखिएगा तो कहने का मतलब वून्ठ होगा और यहाँ पर जो सब्जेक्ट दे हैं वो दे रहेगा को अगर यहाँ पर जैसे की राम के लिए ह Вас अगर सीता होती तो सीता के लिए वहाँ होता लास्ट में ठीक इस सर्था एहां पर जो पॉजिटीव प्रेसें दे स्थेंग निये और यहां पर आफ देख रहेंगे तो इहां पर यहां पर यहां पर आपका फिलर होता है उसके और बहुत सारे बढेंगे तो यहां पर कि बाद हम लुग देखेंगे पर विलर काफि वूँऋ पर ईक्वाब पॉलो करते हैं या लागू होता है सेम डिूब पर आप फॉलो करते हैं एरोर के लिए जो रोल फॉलो करते हैं यह लागई होता है तो यह सका मतलब वनेख को आपके पास ख्रामर चल अपको पेटाख का अब आपका अपको अंब Kiss no sooner had he entered the room and everyone startedु के साथ Know Sooner के साथ जो Conjunction होता है वो क्या होता भी? Know Sooner के साथ Conjunction than होता है अब यहाँ पर देखे यह Option में आपका than है क्या? But है and है Than है? ठीक है? Than है? तो यहाँ पर कह सकते सी नमबर आपका आंसर होगा than Th Emmanuel Know Sooner के साथ Him क्या बताया है? है हमेंने तो कह सकते कि नो सुनर के साथ क्या हम लोग लगाते है नो सुनर के साथ क्या लगता है दयान लगता है तो इस हिसाफ से आपका three options सही होगा बात है next question में next question है कि my mother is so poor देखिए ये वह आपका rule के अधार पे so के साथ हम लोग क्या लगाते है so dot dot that ठीके conjunction के साथ का कनेक्शन होता है कन्जंग्शन इसके साथ यूज होता है तो my mother is so poor कि बात देखिए एक ही यहाँ पर संटेंस से बी वाला पार्ट में आपका डाट लगा हुआ है तो अंसर जो होगा भी आपका अंसर होगा है ना बी अंसर होगा दाट सी कैन नॉट बाइफ फॉट for us next question पर आते हैं next question क्या है कि the inspector of exercise has to conduct regular checks and that's to visit the unit at least once a day अब देखिए यहाँ पर क्या होगा क्या है यहाँ पर एक तो यहाँ पर प्लॉरल में है ठीक दूसरा यहां पर आपका पहस्ट में भालकि यहाँ पे simple sentence में क्या सैगे प्रजेंट में ऊने के लिए ना तो जमें इदी वाला होगा मिए प्रश्ट वाला तो बिल्कुल नहीं होगा इंड के पहले यहां पे पैस्ट इह प्र्सेंट ãyермeton की की बात कि चाह trash requiring नहीं ओगा इस गुवारत तो बिल्कुल नहीं होगा आंसर जो होगा रिक्वाइट होगा ठीक है एंड के पहले अगर यहां पर क्या है चेक्स है यहां पर प्लोडल है तो इसके बाद भी प्लोडल होगा ठीक है वह यहां पर प्रजेंट conditional conditional clause है यह conditional clause है और conditional clause अगर present में हो ठीक present में हो अगर conditional clause present indefinite में हो तो ध्यां रखेगा जो इसका और जो second clause होगा ठीक है कंडिशलन व्लॉस में जो होगा आपका वो होगा आपका फ्यूचर है फ्यूचर इंडेफिनेशलेंट में के लिए उन्गाइब और संथिन और अगर आपको दीखिएगा कंडिशनल क्लाउज अगर आपका प्रजेंट में होगा क्लाउज आते हैं निश कोशन पर कोशन नमर्ट 10 में क्या है वेले साथ हीम फूदा विंडो अब देखिए यह भी पास्ट का दो घटना एक घटेगा तो दूसरा उसके बाद घटना होने के संटेंस होगा में क्लाउज भी होगा वह भी आपका क्या होगा पास्ट में ही होगा ठीक है पास्ट में तो भी नमर ऑप्सन होगा पास्ट की दो घटना सुन लिए पास्ट की दो घटना एक होने के बाद अगर दूसरा होता है एक होने के बाद अगर दूसरा होता है तो कं अब देखिए अब चाल्ड के बात की चाहल्ड इल है तो क्या होगा है मदर सेंट फोर्ड दॉक्तर ना मदर सेंट फोर डॉक्टर दॉक्तर लॉक्तर वासीं पर विल्ड़ वॉप रूम वर क्लोज्ट क्यों कर दिया जाया था बोटल अफ मेरी सिन्वाच मौन इंपटी ऐसा तो बिल्कुल आप एक नजर में आंसर को क्लिक कर सकते हो उसको आप क्लिक कर सकते हो देखो इसमें खास रूल क्या है ध्यान रखेगा इट इस नू यूज तो क्या ए इसके बाद जो वडब व कैसा होग यह वर्व रूक होग कैसा होगा हमईा में माद पढम के सकते हैं यह वह अगलब कि अयह यह व्यंफ यह वर्ड ह् साओ उच्छा और तो पने को देख़ आयं जीक्सिवा कंव सहगी दरगे asking asking him answer a हो गया एक नजर में मैंने बताए it is no use के बाद भर्व क्या होगा विफोर होगा answer एक बार में click हो गया और answer आपका हलिश पर सही हो जाएगा अब आते हैं नेश कोशन ये भी आपका rule-based है ठीक rule-based क्या है यहां पर आपको note करना होगा देखें इसका rule यह है कि the comparative the comparative plus subject plus v1 then the comparative comparative plus subject plus v1 तो खुल मिला कि यहां पर आपको बात समझना होगा यहां पर देखें जिए the comparative the higher you go the more difficult the higher you go the more difficult it क्या होगा विवन होगा तो यहां पर answer जो होगा becomes होगा ठीक यह नमबर आप्शन होगा चुकि यहां पर देखें गो भी आपका newby region hai यहां पर यहां पर आप यहां पर यहां पर एट लेवान फोन को कि आप लोगा होगा अंगो आते नं wen स्षसे पर कम एवर्सीन प्लएंस के साथ यहां पर जो बिजा यहां यहां पर यह पास्थी प्लास में नहीं होगा यहां पर है everyone wants to be admired for one's achievement सभी को उनके एशेब्मेंट के लिए सराया गया ठीक है यहां तो क्लिए और क्या है आपका यहां पर जो है साइनों है साइनों मिंस की बेस्ट एक्सपेस जो की सेम मिनिंग देने वाला है अब यहां पर कॉर्शन आपको दिखेंगा डियर डियर यहां पर चार यहां पर क्या करोगे तो यहां पर यहां पर क्या नहीं होता कि यंग होगा डियर का मतलब कोश्ली कोई यह पीयारा है तो बहुत कोश्ली भी तो होता है उसकी हिसाब से मिनमम का मतलब होगा मुनिमम एंसर जो हो गाए आपका हाड़ वर्किंग होगा सी नमर ऑप्शन से अब अब आधे कोशिन में 20 20 में क्या है कोलोस्त का मताव बहुत विशाल बहुत विशाल या बहुत बरा ठीक डिसकागा तो यहां पर जो होगा ही यूज होगा इसका अंसर चिली अब आते नेस्ट कोशन अब यहां पे opposite ओपर और फ्लेक्शिबल का मतलब होता है क्या बषय गलाइद हो इसोर और कोतर मतलब होता है कि अधिक शिचला है ना कहसा कह सकते हैं या कम गहरा औरहां कम गहला तो इसका उल्टा क्या होगा क्या होता है डीप तीप गहरां इसको क्लाइब और मतर्चा आरपाल कोई वस्तू ना देखा जा सके ठीक जैसे लकरी के आरपाल आप कुछ नहीं देख सकते लेकिन मीरर के आरपाल आप देख सकते हैं आते हैं confidence confidence का opposite क्या हो confidence मतलब आत्म विश्वास से भरा होता है तो यहां पर जो answer होगा कि पॉजिटिव और समझदार ठीक पागल पन होता है और इसका मतलब समझदार है कि चलिए अब आते कोश्य में 26 से 30 में क्या है इडियम फ्रेज काफी इंपोर्टेंट यह सेक्शन है और कई बार एक्जाम में आपको आते ही आते हैं और यहां से अगर आप अच्छे अच्छे की बात होगी कि तो प्र्मोशन की होगा अगर उस CC आटक एक वाट कर देगे तो महानु के त्याग देना अंसल जो होगा वह होगा आपका वी नमर ऑप्सन और अप्सन्मिन गिवप का मतलब होता है त्याग देना अंसल जो होगा त्याग देना आपका वह ऑप्सन होगा ठीक बीनमर ऑप्सन्मिन होगा ए का मतलब ही होता है छोड़ देना याथ यआज देना छोड़ देना उस ज़ देना जम्सीद्व मतलब आपके मधर फिक कह नथी का मतलब हो गया हiego हैं और मेधर टो meditation मतलब होगाइक सबस्काभ dran के माल मिलाल सबगा करों कि किसी तर क्या करते हैं मदर करते हैं और यहांपनमे और क्सेल कर देखते हैं था गौस्न में क्या कि इफीयु रजा